नमस्कार आप देख रहे हैं न्यूजवल इंडिया आपके साथ मैं हूं का जोन नरायन विजय तिलग जिसको लेकर सियासी दल पूरी तरह से हल चल मचाय हुए हैं यूपे में कमल पूरी प्रकरता से खिला हुआ है कभी कभी अथलेश की साइकल भी इतराती है यहां की सियासी आस्मान में हैदराबादी पतन भी कुलाचे तो खूब खा रही है भाई के बाद बहन भी पंजे को असफलता के शिकंजे से मुक्त कराने में नाकाम ही रही है वहीं यूपे की सियासी महाल में योगी रोज आतिश बाजी कर रहे हैं लेकिन विपक्ष के प्रयास फुल जड़ियों सरीख ही सावित हुए है अब मगलवार कुत्र प्रदेश की राजधानी लखनों में याकया मायवती का हाथी चिंगहर उठा योगी काहंदुत ओविसी के मुसलमान और तालीबान की हलचल के बीच मायवती ने अपने हाथी के मस्तब पर ब्रहमन टीका लगा ही दिया साथी यूपी की चिनावी महाल में शंकनात कर सियासी घंटे घड़ियाल बजा कर एक हलचल मचा दी है एक हफता होने को आया है ये सियासी हलचल खत्म होने का नाम नहीं ले रही है होगी कैसे 2022 में यूपी का विधानसवाद चिनाव जो होना है यूपी में सियासी महाल योगी का हिंदुत्व ओविसी के मुसल्मान हाथी के मस्तक पर ब्रह्मन्टी का साइकल पर अखलीश बाबा यूपी में इस वक्त सियासी महाल चरम पर है वहीं मायवती की चुपी तमाम लोगों को अखर रही थी पहले 2017 के विधानसभाद चुनाव और फिर 2019 के लोग सभाद चुनाव के बाद यूपी की सियासत में बहुजन समाज पार्टी की माया को खत्म मान लिया गया था जो सरह से पूरे समय मायवती मौन साधे रही उसके बाद राजनितिक पंडितों ने मायवती की सियासत के खत्म होने की भविश्यवानी भी कर दी इधर सपा अध्यक्ष अखली श्यादव बीश बीश में कभी ट्विटर तो कभी मीडिया में आते रहे लेकिन मौलायम की समाजवादी पार्टी के संखर्ष वाले चरित्र की कमी से वो पहले बीजोपी के विकल्प के तौर पर अभी तक खड़े नहीं दिख सके उस पर तुर्रा ये कि सपा के मुस्लिम यादव समिकरन को एई आई माईम के असुद्दीन ओविसी ने काटना शुरू कर दिया वहीं भाई राहूल के बाद बेहन प्रियांका गांधी के सियासी टूरिज्म से कॉंगर्स का हाथ यहां पर अपनी रही सही शक्ती भी खोता दिख रहा है इधर कोरोना के दूसरी लहर में लोगों की नाराज़की से कुमहलाया बीज़पी का कमल अब फिर संग और बीज़पी के दिल्ली में दिये गए खादपानी के बाद फिर से खिला दिखाई पड़ने लगा है मुखी मंतर योगी आदतनाथ ने बीज़पी के हिंदुत को अपने तरीके से और ज़्यादा सीचा है अपराधियों के खिलाफ कारवाई और खास्तोर से भाष्णों से लेकर फैसलों तक में हिंदुत के नए पुरोधों के जूप में खुद को साबित करने में योगी काम्याब रहे चोह तरफा योगी आदतनाथ के पोस्टर्स, विज्यापन्स और भाष्णों के बीच विपक्ष के आवाज हलकी से साबित होती रही है वास्ताव में बीज्योप के अंदर की राजनीती खीशतान भी विपक्ष के प्रयासों से ज़्यादा बड़ी खबर के रूप में सामनी आती रही वो भी केंद्रे नत्रित और अरसस ने बैठको पर बैठक पर समहाल लिया हलकी राजनीती का कटू सत्य ये भी है कि जब कोई खुद को अपराज्यों मैसूस करने लगे जब कोई हारता ना दिखे तो उसी समय राजनीती घटना करम या कोई ऐसा मुद्दा होता है जो मजबूत व्यक्तित या सामराज्यों के पतन का कारण बनता है मसलन योगी आदितनात को यूपी जैसे प्रदेश की कमान देकर बीचेपी ने जातियों को तोड़कर हिंदू के रत पो तोड़ने की कोशिश की थी मगर पिछले साड़े चौर साल में विपक्ष तो विपक्ष की पाटी के अंदर भी योगी जातिवाद के आरूपों से पश नहीं सके विपक्ष लगातार उन पर एक जाती विशेश रानी राजपुत अपके को आगे बढ़ानी का आरूप लगाता रहा इसके बावजूद सच यही है कि अभी भी उत्तर प्रदेश में योगी की हिंदुत वादी च्छवी खासी प्रखर है मगर पिपक्ष को तो जातिवाद का मसला ही एक मस्पुत दिवार में दरार की तरह दिखा और उस पर लगातार होतोडे मारे जा रही हैं सयोग से उत्तर प्रदेश सरकार के कुछ घटना करम या फैसले ऐसे हुए जिससे विपक्ष को यारूप लगाने में बड़ी मदद मिल गई सियासत में अजकर की तरह चुपचाब बैठे शिकार का अंतिज़ार होता है फिलहाल मायवती ने वही किया 2007 के दलित ब्राह्मन की परानी कमिस्ट्री को उन्होंने जमीन पर उतारने का फैसला लिया बहुजन सवाज पार्टी में मायवती ने सतीश चंद मिश्र को तब चहरा बनाया था नतीजा पक्ष में आया था अब मायवती को ब्राह्मनों से ही उमीद दिखाई पड़ रही है खास्तोर से पिश्डे वर्ग और ब्राह्मनों का एक तपका योगी सरकार में अपेक्षित महसूस कर रहा है इस तरह की धारना क्या यूपिम बदलाव लाती है ऐसे तमाम सवाल है इसी अधार में चुपचा बैठी मायवतीनी अचाना का योधिया से ब्राह्मन को रिजानी की कवाई शुरू की पहले ब्राह्मन सम्मेलन होना था फिर उसका नाम प्रभुत सम्मेलन रखा गया एक एक वोट का हिसाब किताब रख रही बीजेपी पर इसका असर हुआ और इसकी कार्ट भी शुरू करने की कोशिश की गई सूत्रों का कहना है कि मायवती पूरे उत्तरप्रदेश में सबसे जादा टिकेट ब्राह्मनों को देने का मन बना चुकी है इसके लावा ब्राह्मनों के सम्मान उनकी सुरक्षा का बादा कर मायवती ने बढ़ा दाव चल दिया है मायवती का दाव अपनी जगा है लेकिन एक सच्चाई और भी है मायवती के साथ 2007 में ब्राहमन जुड़े तो जरूर लेकिन में रगातार उनके साथ बने नहीं मसलन 2007 में लगभग मायवती के 37 ब्राहमन चुनाब जीती थी जिनमें से करीम नौ को ही उन्हों के मंतर बनाया था खास बात ये है कि इनमें से जादे तरह बीजोपी का जंडा थाम चुके हैं इसलिए ब्राहमन जो कि यूपी की राजनीती में निरनाएक फैक्टर सावीत होते हैं उनके बीच अभी मायवती को खासी मेहनत करनी पड़ सकती है वैसे B.S.P. के गनित ये भी है कि अगर ब्राहमन B.S.P. के तरफ आया तो मुसलिम किसी भी हाल में B.G.P. को हराने के लिए उनका साथ आ सकता है मायवती ने इसे समझते हुए ब्राह्मनों को तो अपनी रनीती के केंदर में रखा है लेकिन मुसल्मानों पर भी पासा फेका है इसी कड़ी में उन्होंने साफ किया कि बड़े बड़े स्वारा कुर्पती माय नहीं मरमाई जाएंगी केवल विकास का काम होगा यहां समझना ज़रूरी है कि इसलाम में बुद्परस्ती हराम है यह संदेश परोग्ष रूप से मायवती ने मुसलिम तबके को भी दिया राज़ुटे में कौन सा पासा या कौन से चाल उल्टी या सीधी पड़ेगी यह तो जनता के हाथ में है लेकिन मायवती के हाथे के चिंगहार ने यूपी में थोड़ी हल चल तो ज़रूर मचाई है वैसे तब थे ये भी है कि यूपी में सपा बसबा गडवंदन के मस्बूत कणी को 2019 में मोधी फैक्टर धराशाही कर चुका है बस फर्क ये है कि तब लोग सभाचिनाव था और अब योगी का काम और उनका व्यक्तित भी कसौटी पर होगा ऐसे में तमाम सवाल उठ रहे हैं कि क्या मायवती का ये फैक्टर सही सामित होगा बियरो रिपोर्ट निउस्वाल इंडिया अब आपने पार्टियों की कोश्चों के बारे में जाना लेकिन सब कुछ जनता के हाथ में हैं जनता ही फैसला लेगी ऐसे में निउस्वाल इंडिया की टीम भी मैदान में उतरी है और जनता की बीच पहुँचकर उनके मन को टटोल रही है सबसे पहले लखनो करू करेंगे जहां मेरी सयोगी रूबे सिद्की ने ज्याजा लिया है जनता के मन में क्या कुछ चल रहा है वो जानने की कोशिश की है देखे इसने में मौझूद हूँ लखनो के सिकंदराबाग चौराय के पास और हम जानते हैं लखनो में गर्मी के साथ साथ चुनावी सरगर्मिया कितनी बढ़ चुकी है हमाय साथ कुछ लोग जुड़ गया है इनसे इनकी राइ लेते हैं कि यहां से यह सरकार से पास साल होने वाले हैं योगी सरकार को कि यह यहां से खुश है तो पाज सालों में सरकार ने क्या किया सबसे पहले आपना नाम बता दिजिए प्रशान नाम है मेरा किया और यहां इसे लगनों में अगम खासे पांशाल की बात दरा रहे है क्या का सुप? पर नीचे लोगर क्लास तक पहुच नहीं रही है, अब इसमें गॉवर्मेंट को कहा जाए, या बीच में जो बैठे हैं उनको कहा जाए, अब ये तो गॉवर्मेंट बता सकती है, या वो इंकुरी करके, और कहा जाए कि कुछ होता है, अगर कोई छोटा बंदा जाता है, रि बिनाया जा चुका है कि आज की डेट में सोर्स चाहिए, अगर कोई पेशेंट है कोवट का टाइम चल रहा है, अगर कोई पेशेंट बेंटीलेटर पे है, उसके पास अक्सीजन नहीं है, अब पहले उसको करोना वर्ड में करा जाएगा, और आज कल करोना ने सलना है, मैं अब यही चेंज दी हो पा रहा है, मैं तो अगर सेंटरल गववर्मेंट में मोडीजी है, तो उनका एजन्डा यह है, अब सब कुछ तो कॉपी किया जा रहा है, फॉर्णर का तो उनसे यह बी चीजी तो फॉर्णर करें ना, पहले बिल बना लिया आते है, यह रिपोर्ट जुल्वा जो इन्होंने भाटा, गैस कनेक्शन भाटा दा, तो क्या सोच के भाटा दा, उस समय तो फ्री में दे दिये, अब नौसो रुपए चिला दिया इन्होंने, सेंट्रल गववर्मेंट, छेसो के सम्तिंग आसे, अम जब रेट नहीं पता है, मैं इतना जानता है, म स्टेट में आके तीन सो गवर्मेट लगा के नौसो आ गया, और तीस चालीस रुपए सबसेटी आ रही है, तो मतलब ही क्या है, यह सो बिजने सुगा ना, आप बताये कि आपको क्या लगता है, कि जब सरकार बनती है, यानि कि चुनावी तैयारिया जब होती है, अभी जो सबसे तो मामला एवरेजी चल रहा है, यह का इसे चेहरे तलाशने चाहिए, खास्तो रगर ब्रामवन है, इन सबको, अविसले अगर यही में जन्य चल रहा है, तो इस तरह सासे दिखना क्या चलना चाहिए, अब बाकी इसमें किस तरह से रहेगा, वो गवर्मेंट अपने हम लोग मिलता है उतोंने से सब्सक्राइब करेंगे गवर्घन में हुषा अगरी है तो जिने गल होते हैं वो सब अपनी तैयारियां में में जोनी चाहिए जनता को जो वाइदे किया जाते हैं अभी जल्दी जल्दी निप्टाना शुरू हो जाता है अगर जब जैसी कोई गवर्मेंट आती है तो सबसे पहले तो यह तब ही एक्टिव होते हैं उससे पहले तो कोई कुछ नेतनी है कोई नतीजा नहीं निकल रहा है हाँ अब यह है अगले दिन में सुचना तो होने वाले दो तीन दिन पहले होने तो भाई सब के सब एक्टिव हो जाएंगे और जब कर देंगे मेल अजेंडा यह होना चाहिए लोगों का कि अगर जब सरकार आ रही है तो सरकार आने के एक-दो महिने पहले सो सब पहले अपना एक कैम्प लगा है उसका कि यहां हम या वर्नियस कर रहे हैं हम कोविट का वह चीज़ कोल रहे हैं आज के टाम में तीसरी लेहर आने वाली ह तो तीसरी लेड की तैयारी के लिए कि क्या एक खे ःकाम क्या होने चाहिए वह सब पहले घर ऑगर जाकर इनको फ़ोवाइड काना चयाए बंदा क्या सोचता है कि अब बताईए पांस साल योगी सरकार के होने वाले हैं आप लोगों को क्या बैटा लगा ये सरकार में हाँ लगा बट बहुत जादा नहीं लगा अब जिसे की स्टुडेंट्स का ले लो तो ना तो वेकंसी मिल ले ही ना कुछ मिल ला है जौबस बगार मिल नहीं रहीं बोर्ड एग्जाम साले लो तो अब जैसे की वहां पर अभी ज़ीज वेकंसी आ रही है बट कैंसल हो रही है लोग एग्जाम जे रहें कहीं पेपर लिक हो रहे हैं कोई फोंठी बेटर होना चीए अधा पास सालों में कुछ तरखी हुई है आपको यह लगता है आपको हु इसमें यह होना चाहिए देखे इसमें गॉर्मेंट की गलती नहीं है पेंडेमिक ऐसा आया है करोना का तो वो तो अबिसी बात है कि पेंडेमिक है सुच्वेशन अपकी अपा रहे हैं बट इनको एक चीज यह करनी चीज़ थी जो हाई स्कूल और इंटर के जो परसेंटेज विवाष क्रणियों केकि एंतर रहे हैं आपकी बार अनैंटर हएं लूग Uns अब नेsomने पार संटर किये थे तो हम लोग 60 परसेंट प्रसेंड जब की तो हम लोग से बहुत अब तो उससे आए तो हम लोगर कर दे तो इस patrimonus पर हैं इनको शुच्व सीवीशन आवादे कि अगली बार भी लॉकडाउन लग जाएगा, ऐसे ही पास हो जाएगा, तो वो खुश है, बट वो यह नहीं जान रहा है, कि जब इंटर पाफसर करेगा, तो जब इस समय पे, जब एंप्लाइमेंट के टाइम में आएगा, तो अनेंप्लाइमेंट बढ़ रहा है, बिर उज जाता हूं कि गौवर्मेंट को जो हाइगा, इंटर की एग्जाम्स हैं, और उनिवस्टी, अब उनिवस्टी में क्या होता है, उनिवस्टी के इंजाम चल रहा है, ऑनलाइन एग्जाम है, बच्चा उदर से कॉपी पेस्ट कर रहा है, और भरे दे रहा है, परसेंटेज ब कर दें, और जब पेंडिमिक सब नॉर्मल हो जाए, तब डिरेक्ली वो कर दें, फिर उसमें उसका एक ही नदरिया है, कि एक इस रिलेक्शेशन दे दें, उस साब से बढ़ा के, और कुछ नहीं है, मगर अगर ऐसे करेंगे तो फिर कोई भी गवर्मेंट आ जाएगी, नही चीज हो रही है, आगे की उमीद क्या कर रहे है, आगे क्या होनी चाहिए, सरकार को कुछ राय देना है, आप कुछ बताएंगे कि यह नए कुछ सुझा हुए, आगे की उमीद में सरकार अगर मुझे सुनेगी, तो मैं यही कहना चाहूंगा, कि सिस्टम को सुदा रहे है, शर्टल्सिस्टाइजन आमHiya फे थाणा, ङॢर मों है तो यहां आमिया खया और सका ज्यदा लूझ भून सीमिस्टेन 2015 कैनलीक ससूपने इस दिन सरकार कुछ दिन के लिए नहीं भी होगी मगर जब तक कि आपके यहां पे कहीं पे वी में हमाई कंट्री मैं अब weapon अगर रहा है निए इंग नियाल हय तो इसे दे। सवस्टीम के बाता है न बता हूं ये मैं के निव सरकार को आपके वोगी निशस्फों पर यारा कि उतने उतनी ओपर लेवल पा Begin क मैं जानता हूं कि उस लेवल आप बता हूं केasantstar को नुकसान हुआ है पेले वो नुकसान पूरा हूँ यह जो परणिय कुछ से सब्सक्राइब से को फिरी करना चाहिए जिससे बहुत नुकसान हुआ है science पढ़ाय का चीजों का तो जनता को एक रहत मिलेगी पानी लाइड टमांव चीजह तरह की छोटी-छोटी हैं ग्यास तरह की रोजमार्ज वाली चीजह पिर करना चाहिए सरकार को कुई भी सरकार को क्योंकि अब शपनने वाले और वो शिस्टम में भी है चल भी रही है तो बेहतर यह कि सब को तवज्जु देना चाहिए छोटे लोगों पे भी बड़े लोगों पी सभी उससे पड़ीत रहे हैं जितने का मकान नहीं होता उससे जाधा भी ला रहा है तो सबसे जाधा माल तो लाइट की पड़ती लोगो कि क्या रही है इसमें यह मिस्में बेजभावन ना किया जाए और एक नदर से देखा जाए सब को छोटा बला कोई नहीं है इनसान सब थे जाने सब को एक नदर से लिए तो मेरे तो एक अलगी थी, बहुत अच्छी थी, तो उनके मुकाबले पे मेरी नदर में अभी कोई नहीं आया, और ऐसे ही बनाना चाहिए, सब के लिए बराबर हैं। उत्ता परदेश, कि अगर हम बात कर रहे हैं, कुछ नया चाहते हैं, कुछ बदलाओ चाहते हैं। बिल्कुल हर कोई बदलाओ चाहता है, और जनता ही लाती है, हम ही आप सब चुन के लाते हैं, तो हम ही आपको अगर फाइदा ना मिला तो बेकार हैं, चुनने से हम खुदी ना आपस में कॉंटिंग करके जनता ही ना फसला कर लें। तो हम लोग जब किसी लीडर को चुनते हैं, तो लीडर पे बहुत बड़ी जिम्मेदारी होती है। लीडर चाहे किसी का हो, कांगेस का हो, चाहे वीजेपी का हो, चाहे कोई सरकार हो, लेकिन उसकी बहुत बड़ी जिम्मेदारी होती है, कि हमको किसी तरह की परिशानी न हो पड़ाई से लेके और तमाम रोजगार से लेके इस वक्त रोजगार भी नहीं है लोग परिशान है बे अना परिशान तो सबसे जादा तो रोजगार पे ही तवज्जे दिया जाए और गायन सायन पर तवज्जे दिया जाए चीजे जनता को क्या फिरीद दी जाए जिससे आम चोटा बड़ा सब एक नजर से देखा जाए उने लगता है यह गरीब है अमीर है ने सब एक नजर से सरकार उसी की बनेगी जो एक नजर से देखेगा जैनि कि अब इसके उसमें नहीं है कि ब्रामड साधे है नहीं यह कोई माने नहीं होता है इंसान सब हैं सब में जान है सब अपना एक ही सिस्टम से चलते हैं सब भी पानी पीते हैं सब खाना खाते हैं सब को चोट लगती सब को दर्द होता है मैं यहीं चाहता हूँ एक नजर से देखे है जिहां यहां के लोगों का तो यहीं मानना है सरका लेकिन जो मुद्दा है वो रुजगार का हो विकास का हो यानि कि जनते की जो राय है वो खास तोर से यही है कि हमारे जो भी फैसले हो सरकार के हातों में हो वो एक अच्छे ही फैसले हैं लकनों से कैमा पसंद अभिशेक के साथ रुबिस्चिद्धी की नूजवाल इडिया अपने वोटरों को लुभाने में जोटी हुई हैं सब मौझूद हैं गाज़ेबाद के एक ऐसे लाके में जहां पर तमाम लोग मौझूद हैं आये इंस लोगों से बात कर लेते हैं और जानने कोशिश करेंगे कि इस बार पास साल के कारेकाल के बाद क्या सरकार दुबारा होगी आप बताें क्या योगी सरकार दुबारा आएगी मिलकुल नहीं रहते हैं तो मिकास नहीं है गाता हूад लोगों की आती है इसे में कुछ लोग और इंसे बाहत कर लेते हैं आप बताएं चुनावों के क्या हाल है क्योंकि जिस तरीके से 2022 में राजनितिक कि सरकार आजा आपके लाके में क्या काम नहीं हुआ है काम हो रहा है और अभी हाल की सरकार योगी सरकार है तो फिर लगता ही कि ождưaसा प्रतिक्रिया लोगों की नसे बात करते हैं आप बताएं योगी सरकार होगी हां होगे रिपीट होगी तरी के से खह सकते हैं यह योगी ने सरकार को समझ्लों क्या किया उन्होंने उन्होंने बहुत कुछ किया है समझे लोग चाहते हैं योगी सरकार आए लेकिन दुकंदारों से भी पूछ रहते हैं कि आखिर चुनावों को लेकर राजनितिक पार्टियां किस तरीके से तैयारी जुट आप बताएं भी तरीकी के तैयारी लग रही है सब्रक्राइब हो गी किस तरीके से कह सकते है ले दो गडरी से कि क्यों इधोगी सरकारानी चाहिए मौहँ पता ख्यों यह सरकार है हम चांटे ठीक अच्छी हम चाहते हैं क्यों है और मयवती की सरकारण नीची कि इस गरीब आदमें को पीशरे है अपने चक्कर में विकास किया है लोग यह चाहते हैं बीजेपी सरकार दुबारा आई योगी सरकार दुबारा है हाला कि लोगों का ये भी कहना है कि सपाइक सरकार अगर आती है तो उनके मंद चाही वो सरकार होगी है तमाम लोग मौझूद हैं और लोगों से जान लेते हैं कि आखिर लोगों की प्रतिक्रिया क्या है क्योंकि 2022 के चुनावों के लिए पूरी तरीके से राजनिदिक पार्टियां तयार हैं आप बताएं 2022 में राजिंदिक पार्टियां पूरी तरी के तयार हैं क्या लगता है किसके सरकार होगी बाई यहां देखो कितनी भीड़ है जनता के लिए कोई गाड़ी नहीं लग रही सारी गाड़ी तो ममंगा लिनों ने अलिगड़ में यह दरदर की ठोग रखा रहे हैं आतरी इसलिए मैं तो चाहता नहीं कि पीजेपी की सरकार बनें बस सबसिद्धी बात यहीं मेरी तो कहीन कहीन लोगों में नाराजगी भी है अब इनका कहना है कि यहां पर जो तमाम लोग हैं वो यहां पर काफी समय से इंतजार कर रहे हैं लेकिन गाड़िया नहीं आ रही हैं ऐसे में परेशानी तो है परेशानी है साहब और इस परेशानी का सबब जो आम जन को देखना पड़ रहा है वह बहुत दुखत है आप बताएं सर क्या लगता है 2022 में किसकी सरकार आईगी पांच साल में काम हुआ है नहीं हुआ है वह तो आपको दिखाए दरा जो आप बोल लेए यह देखो मुए दो लगता है बीजे भी कि सरकार आई है आपके आपके में काम नहीं हुआ है ने हमारे बीदो कुछ भी नहीं हो देख लो आप देख लो एक घंड़ा होगा मेरे वह दो तो रूपर पेट्रोल होगे चलान स्कूर्टी का मोटरसाइक्स क्या कर कोई भी सरकार है तो देगा कोई भी देगा मोदी योगी अपने घर से नहीं दे रहा गोवर्मेंट सरकार की है यह जो वैक्षिन लग रही है यह कहना है अपर बस बागिया नहीं चाहिए मायाबती की प्रदेश के अंदर जैसे कि पहले था अधिकारी बिल्कुँ हिलता नही है बस बागब सरकार में दुनिया वरकी भरतिया निकली लोगब रोजगार पर की तरकार की सिर्कार को िंगा yapılए यें कि नहीं हुआ पूरी तरीके से सरकार ने नई नियम मनाई थे, क्या लगता है आप खुछ नहीं है तो ये मिली जुली प्रतिक्रिया है, जाहिर तोर पर 2022 में चुनाव आएंगे और अब इस बार लोगों को बदलाव पसंद आ रहा है और अब देखने वाली बास ये होगी, 2021 में किस की सरकार उतर परदेश में बनने जाएगी गाज याबासे जिते इंद्र भाटी, न्यूज वर्ल इंडिया इस खास रिपोर्ट में आज के लिए बस सब्दा ही, तमाम बड़ी खबरों के लिए आप बने रहे हैं, न्यूज वर्ल इंडिया के साथ